यदि chamgadar हमारे घर में कभी भी किसी भी समय आ जाए, शाम को या रात्रि में, और घर के अंदर गोल गोल घूमने लगे तो क्या होता है? क्या apshagun होता है या शगुन होता है? और घर में आ जाने से क्या हानि होती है, क्या लाभ होता है, कैसे chamgadar को घर से भगाएं, क्या उपाय करें, ये सभी जानकारी आज हम इस वीडियो में देखेंगे। कई पुस्तक वीडियो खंगालने के बाद में chamgadar के बारे में ये पता चला कि ये सुनसान और खाली जगह पर रहते हैं या खाली गुफा या खाली घरों में निवास करते हैं। इसलिए ये जिस घर में भी जाते हैं वो घर खाली होने लगता है, अर्थात लोग घर छोड़कर भागने लगते हैं या फिर वहां के लोग खुद ही अपने आप कम होने लगते हैं। chamgadar का घर आना apshagun माना जाता है। इनके आने से कोई भी घर में किसी भी इंसान को कोई रोग जकड़ लेता है या पूरे परिवार पर भी रोग का असर हो सकता है या कुछ बुरा होने लगता है। chamgadar के आने से घर में नकारात्मकता आती है, घर में कलेश विवाद होना शुरू हो जाते हैं, लड़ाई झगड़े बढ़ जाते हैं। घर में जो भी पैसा कमाता है उसके व्यवसाय पर बुरा प्रभाव होता है, धन हानि शुरू हो जाती है, आपका बनता हुआ काम बिगड़ जाता है, परिवार या रिश्तेदार में किसी की मृत्यु भी हो सकती है, घर में नकारात्मक ऊर्जा डेरा डाल सकती है या घर में वास करने लगती है, आर्थिक, मानसिक और शारीरिक समस्या आ सकती है और कर्ज बढ़ सकता है, दुश्मनी बढ़ सकती है। तो कुल मिलाकर नुकसान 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 ही होता है, ऐसा बताया गया है, लिखा गया है, कई वीडियो में देखा गया है। लेकिन साथियों, ऐसा कुछ भी नहीं होता, बस लोगों को डराया गया है। असल में होता क्या है, वास्तविकता देखिए। chamgadar एक निशाचर प्राणी है, मतलब कि वो रात में जागने वाला प्राणी है। तो हम आम लोगों को कभी-कभी ही दर्शन देता है, क्योंकि दिन के समय में हम जागते हैं तो हमें बहुत से जाने पहचाने पक्षी दिखाई देते हैं। chamgadar दिन में हमें इतनी आसानी से नहीं दिखाई देते, क्योंकि वो या तो सुनसान जगह पर या खंडहर पर या खाली बिल्डिंग में रहते हैं, जहां पर अंधेरा ज्यादा होता है या गुफाओं में रहते हैं। इनको रोशनी में, उजाले में देखने में समस्या आती है, तो ये रात में ही निकलते हैं।
भूले भटके ये हमारे घरों में आ जाते हैं तो हम डर जाते हैं, क्योंकि वो अजीब सा दिखता है और उसके पंख भी अजीब से होते हैं और वो उड़ता भी अजीब सा है, गोल गोल घूम घूम कर उड़ता है, तो हम डर जाते हैं। तो साथियों, इसमें डरने की कोई बात नहीं है, वो खुद ही परेशान हो जाता है, घबरा जाता है, डर जाता है और चुपचाप घर में बैठ जाता है, घर से बाहर निकलने का रास्ता ढूंढता है। और वैसे भी जंगल खत्म हो रहे हैं, उनके घरों को खत्म कर कॉलोनी बना दी जाती है, बड़े-बड़े मकान, घर, कंस्ट्रक्शन बिल्डिंगें बनाई जाती है, तो कहीं तो वो जाएंगे ही, ये बात तो आपको भी पता है। रही बात बीमारियों की, तो कुछ प्रजाति के चमगादड़ होते हैं जो वायरस फैलाते हैं, वायरल फैलाते हैं, जैसे इबोला नामक वायरस फैलाते हैं, जिससे लोग बीमार हो जाते थे और इलाज के अभाव में उनकी मृत्यु भी हो जाती थी। ये तब की बात है जब मेडिकल साइंस नहीं था या अपडेट नहीं हुआ था, तो बीमारी और वायरस की जानकारी के अभाव में लोग बीमार होते थे और मर जाते थे पहले के समय में। ये पहले के समय की बात है। तो इसी जानकारी के अभाव के कारण चमगादड़ का घर आना बुरा मानते थे, क्योंकि लोग बीमार होते और मर जाते थे। बाकी जितनी भी बातें हैं, शगुन, अपशगुन, लाभ, हानि, कलेश, लड़ाई झगड़े होना, ये सब फालतू की बातें हैं। इन बातों का विश्वास ना करें और जो भी बात आपने सुनी है इसी अंधविश्वास की बात, उनसे डरे नहीं। ये सब कुछ डर फैलाने के धंधे हैं, कमाई के धंधे हैं, घर शुद्धिकरण के नाम पर पैसा कमाने के धंधे हैं। साथियों, चमगादड़ मात्र एक जीव है जिसे भगवान ने, प्रकृति ने बनाया है, जिसे आपको और हमें व अन्य पशु पक्षियों को बनाया है। वैसे तो अधिकतर जीव जंतु खतरनाक है, अपशगुन है। शेर, कुत्ता, भालू, लोमड़ी, सांप, भेड़िया और भी बहुत से जानवर हैं, लेकिन सबसे खतरनाक और अपशगुनी इंसान है जो किसी को नहीं छोड़ता, खुद के फायदे के लिए किसी भी हद तक चला जाता है, सब कुछ नष्ट कर देता है। ऐसे इंसानों से बचकर रहो। अब chamgadar घर में आ जाए तो क्या उपाय करें? सबसे पहले पंखे बंद कर दो, फिर लाइट बंद कर दो, वो खुद चला जाएगा। और फिर भी नहीं जाता है तो बाहर के गेट तरफ लाइट चालू कर दो, बाहर निकल जाएगा, उसे भगा दो, लेकिन मारना नहीं है। मारने से जरूर वायरस फैल सकता है, इसलिए बिना डरे घर से उसे निकाल दें। और यदि आपको ज़्यादा ही डर लग रहा है, संशय है, तो आप एक उपाय कर सकते हैं जो सभी लोग बताते हैं। आप या तो कोई सा भी पवित्र जल लीजिए, गंगा जल या मंदिर में रखा हुआ जल भी आप ले सकते हैं, नर्मदा नदी या कोई सी भी पवित्र नदी का जल ले सकते हैं। तुलसी के पत्ते उसमें डालकर पूरे घर में छिड़काव कर दीजिए, सकारात्मकता बढ़ जाएगी, नकारात्मकता दूर हो जाएगी, सब कुछ आसपास का ऑरा सकारात्मक हो जाएगा। और एक उपाय कीजिए मन की शांति और घर की शांति के लिए, जिसे भगवान स्वयं करते थे, वो है पशुओं की सेवा। गाय कुत्ते को रोटी दो, पशुओं की मदद के लिए आगे आओ, जहां भी उनके साथ क्रूरता हो रही है आगे आओ। भगवान आपका बुरा नहीं होने देंगे, क्योंकि पशुओं की सेवा के लिए ही भगवान ने इंसानों को भेजा है। सब कुछ अच्छा होगा। कमेंट में जय श्री कृष्ण, हर हर महादेव या अपने इष्ट देव का नाम अवश्य लिखें। वीडियो में दिखाई गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो, आपके काम आई हो, तो वीडियो को लाइक अवश्य कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकॉन घंटी दबाना ना भूलें। निडर रहें, स्वस्थ रहें, सुखी रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।